हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Study Nonstop पर। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की क्लास में हम लोग 55 क्वेश्चन का कंप्लीट मॉक टेस्ट करेंगे इंग्लिश का, और इसमें जो भी क्वेश्चंस मैंने सिलेक्ट लिए हैं बिल्कुल previous year के एग्जाम पैटर्न पर आधारित क्वेश्चंस मैंने लिए हैं। तो ये जो क्लास है आपकी, आपके UPPCL Executive Assistant के एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगी, और ऐसा नहीं है कि केवल यूपीपीसीएल के लिए हेल्पफुल होगी, किसी भी अन्य परीक्षा के लिए जहाँ पे जनरल इंग्लिश से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उन सभी के लिए क्लास आपकी हेल्पफुल होने वाली है। तो दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो आइए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको दिया गया है select the most appropriate option to substitute the underline segment in the given sentence. If there is no need to substitute it select no improvement. तो दोस्तों, यहाँ पे आपको सेंटेंस दिया गया है जिसमें कुछ पार्ट अंडरलाइन है, जिसमें हो सकता है कोई एरर हो, तो उसके लिए ऑप्शंस दिए गए हैं जो कि इसको रिप्लेस करके सेंटेंस को इम्प्रूव कर सकते हैं। अगर किसी इम्प्रूवमेंट की जरूरत नहीं तो आपका आंसर होगा नो इम्प्रूवमेंट। ठीक है, तो यहाँ पे जो है दिया गया है make sure that all the equipment have put away properly. तो all the equipment have put away, ये जो अंडरलाइन पार्ट है इसमें देखिए कोई एरर है या नहीं। तो दोस्तों, इसमें आप देखेंगे इक्विपमेंट ये जो है एक अनकाउंटेबल नाउन है और इसके साथ जो है सिंगुलर वर्ब का प्रयोग होगा। यहाँ पे हैव का प्रयोग नहीं होगा, बल्कि यहाँ पे जो है ऑप्शन से देखेंगे all the equipment is put away, ये यहाँ पे सिंगुलर वर्ब है इक्विपमेंट के साथ, नो इम्प्रूवमेंट तो होगा नहीं। ऑल द इक्विपमेंट्स, इक्विपमेंट्स नहीं होगा क्योंकि जो इक्विपमेंट है, कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में ही होते हैं, जैसे कि इक्विपमेंट होता है, फर्नीचर होता है, फर्नीचर या जो है लगेज या जो है इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन, सीनरी, तो ये जो है कुछ नाउन्स हैं। इनके अलावा भी बहुत सारी हैं। तो ये जो है हमेशा सिंगुलर फॉर्म में ही रहती हैं और इनके साथ वर्ब भी सिंगुलर ही आती है। तो यहाँ पे जो है इक्विपमेंट्स नहीं हो सकता और यहाँ भी हैव दिया गया है तो ये तो वैसे भी गलत हो जाता। और फिर यहाँ डी ऑप्शन में all the equipments be putting away, तो ये भी नहीं होगा, सही सेंस इससे बनेगा नहीं। तो पहला ही ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा, all the equipment is put away. ठीक है, यहाँ पे हैव की जगह हम इज कर देंगे तो ये जो है पैसिव वॉइस का सेंटेंस बन जाएगा, make sure that all the equipment is put away properly. ठीक है, तो यहाँ पे कौन सा ऑप्शन राइट आंसर हो गया, ऑप्शन ए। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है अब आपको दिया गया है each person watching the procession was provided with a flag. Procession means क्या होता है? प्रोसेशन मीन्स होता है जुलूस। तो ईच पर्सन यानी हर व्यक्ति वाचिंग द प्रोसेशन, जो प्रोसेशन यानी जुलूस को देख रहा था, was provided with a flag, उसको जो है एक फ्लैग प्रोवाइड कराया गया था। तो क्या इसमें कोई एरर है वाचिंग द प्रोसेशन में? तो दोस्तों यहाँ पे जो है कोई एरर नहीं है, बिल्कुल सही है। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा? Option C, no improvement. Option C यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, नो इम्प्रूवमेंट। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है he didn't explain a great deal concern the scheme though he spoke for a long time. तो बताइए यहाँ पे जो अंडरलाइन पार्ट है क्या इसमें कोई एरर है? तो दोस्तों यहाँ पे जो है ए ग्रेट डील कंसर्न, यहाँ पे कंसर्न की बजाय कंसर्निंग होगा। कंसर्निंग जो कि प्रीपोजिशन हो जाएगा, जिसका मतलब होता है कि किसी चीज के बारे में। तो यहाँ पे concerning, he didn't explain a great deal, उसने बहुत अच्छी डील को एक्सप्लेन नहीं किया, कंसर्निंग द स्कीम, स्कीम के बारे में, though he spoke for a long time, हालाँकि वो काफ़ी लंबे समय तक बोला। तो वो हालाँकि लंबे समय तक बोला लेकिन स्कीम के बारे में एक अच्छी डील को एक्सप्लेन नहीं कर पाया। तो यहाँ पे जो है कंसर्निंग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, option A, a great deal as concerning as, ये नहीं होगा, यहाँ पे एज आ गया है तो ये नहीं होगा, तो राइट आंसर यहाँ पे ए नहीं होगा, a great deal concerning the scheme, option C यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है she has been suffering from malaria from the last four days. बताइए यहाँ पे जो अंडरलाइन पार्ट है इसमें कोई एरर है? तो दोस्तों आसान सा है बिल्कुल, यहाँ पे दिया गया she has been suffering from malaria, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आगे दिया गया फ्रॉम द लास्ट फोर डेज, तो टाइम पीरियड के लिए फ्रॉम नहीं आता है, क्या आता है? फॉर आता है। ठीक है, तो यहाँ पे फॉर आएगा ना कि from. She has been suffering from malaria, वो मलेरिया से पीड़ित है पिछले चार दिन से। ठीक है, तो यहाँ पे जो है फॉर आएगा, तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? पहला ऑप्शन है ऑफ मलेरिया, तो यहाँ पे ऑफ प्रीपोजिशन नहीं आएगा, फ्रॉम ही आएगा। जब किसी बीमारी से आप पीड़ित होते हैं, सफरिंग के लिए जो है फ्रॉम आता है प्रीपोजिशन, ऑफ तब आता है जब किसी की डेथ हो जाती है किसी बीमारी से, तो उसके लिए जो है प्रीपोजिशन ऑफ आता है। ठीक है, तो वहाँ पे जो है ऑफ आता है, यहाँ पे फ्रॉम बिल्कुल सही है, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। फिर दिया गया from malaria for the last four days, यहाँ पे फॉर आ गया और यही इसका राइट आंसर जाएगा। सी ऑप्शन में दिया गया फ्रॉम मलेरिया सिंस, सिंस जो है एक निश्चित टाइम के लिए, एक पॉइंट ऑफ टाइम के लिए जो है आता है, जैसे कि कोई डेट दी जाए या फिर मंडे से जनवरी से, इस तरह से पॉइंट ऑफ टाइम दिया जाता है, तो वहाँ पे जो है सिंस आता है, और टाइम पीरियड होता है तो उसके लिए जो है फॉर आता है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, she has been suffering from malaria for the last four days. फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है Yesterday I saw my brother to repair his friend's bicycle. तो दोस्तों यहाँ पे जो अंडरलाइन पार्ट है इसमें जो है yesterday I saw my brother to repair, यहाँ पे टू रिपेयर नहीं आएगा। Yesterday I saw my brother, यहाँ पे जो है ऑप्शन बी राइट आंसर होगा, my brother repairing his friend's bicycle. कल मैंने देखा अपने भाई को उसके फ्रेंड की बाइसिकल को रिपेयर करते हुए, तो यहाँ पे रिपेयरिंग आ जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा कोई ऑप्शन लेंगे तो सही सेंस नहीं बनेगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है। तो दोस्तों अब दिया गया है in each of the following questions a sentence is given with a blank to be filled with an appropriate word. तो अब आपको जो सेंटेंस दिए गए होंगे उसमें जो है खाली स्थान होगा जिसमें आपको सही ऑप्शन फिल करना है। तो दोस्तों यहाँ पे दिया गया है the bees were buzzing around constantly, यानी कि मधुमक्खियाँ जो है इधर उधर भिन बना रही थी, कॉन्स्टेंटली मतलब लगातार, busy building their dash pretty fast. तो यहाँ पे क्या होगा डैश की जगह हाइव, लाइव, सर्वाइव, टाइम। तो दोस्तों हाइव यहाँ पे इसका राइट आंसर हो सकता है, हाइव। हाइव मतलब छत्ता, तो वो क्या थी, बिजी थी बनाने में अपना छत्ता, प्रेटी फास्ट मतलब जल्दी जल्दी। तो मधुमक्खियाँ जो थी वो इधर उधर भिन बना रही थी लगातार, जो कि अपना छत्ता बनाने में बिजी थी। तो ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, हाइव। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है if I meet him I dash give him your message. तो दोस्तों ये जो है कंडीशनल सेंटेंस है और इसमें जो है यहाँ डैश की जगह बताइए क्या फिल होगा। इफ आई मीट हिम यानी कि अगर मैं उससे मिलता हूँ, आई, आई के बाद जो है क्या हो जाएगा डैश यहाँ पे, तो दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा will, I will give him your message, मैं उसे आपका मैसेज दे दूंगा, अगर मैं उससे मिलता हूँ तो मैं आपका मैसेज उसको दे दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। और इस तरह के कंडीशनल सेंटेंस जो इफ से शुरू होते हैं, इस तरह का तीन स्ट्रक्चर बनता है। एक तो इस तरह बनता है इफ आई मीट हिम, यानी कि इसका पहला पार्ट जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट में होगा, इफ आई मीट हिम, और इसका जो है दूसरा जो पार्ट होता है वो विल के साथ आता है, यानी फ्यूचर इंडेफिनिट में होता है, आई विल गिव, फिर आगे इसी तरह से आगे जो भी है। और जो दूसरा स्ट्रक्चर बनता है वो इफ आई मेट हिम, यानी ये पास्ट इंडेफिनिट होता है, इफ आई मेट हिम, तो फिर इसका जो दूसरा पार्ट होता है उसमें आई वुड आ जाता है, आई वुड गिव, फिर आगे उसी तरह से। और तीसरा जो स्ट्रक्चर होता है वो पहला पार्ट उसका प्रेजेंट सॉरी पास्ट परफेक्ट में होता है, if I had met him, यानी मैं अगर उससे मिला होता।
तो यहाँ पे जो है आई वुड हैव आ जाता है, हेल्पिंग वर्ब आ जाती है आई वुड हैव और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, यहाँ पे गिवन आ जाएगा, आई वुड हैव गिवन, फिर जो है आगे सेम उसी तरह से गिवन हिम योर मैसेज, इस तरह से आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे फिलहाल ऑप्शन बी राइट आंसर होगा विल। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है ही रन्स फास्टर देन, यहाँ पे क्या होगा डैश की जगह पे आई या मी या माई या हिज। तो दोस्तों याद रखिएगा जब भी देन से कंपेरिजन होता है, दो या दो से अधिक लोगों के बीच में देन से कंपेरिजन होता है, तो वहां पे जो है अगर वर्ब के बाद केवल एक प्रोनाउन आएगा तो हमेशा सब्जेक्टिव केस में आएगा, ठीक है। तो यहाँ वर्ब जो है क्या है रन्स, ठीक है, तो इसके बाद जो प्रोनाउन आएगा वो हमेशा सब्जेक्टिव फॉर्म में आएगा। तो यहाँ पे जो है सब्जेक्टिव फॉर्म में केवल आई है, तो यही जो है इसका राइट आंसर आएगा, ना ही मी होगा ना माई ना हिज, ठीक है। अगर वर्ब के बाद एक से अधिक प्रोनाउन आएंगे तो जो है वो सभी प्रोनाउन ऑब्जेक्टिव केस में आएंगे। अगर एक से अधिक होंगे वर्ब के बाद, वर्ब के बाद अगर एक से अधिक प्रोनाउन होंगे तो जो है वो ऑब्जेक्टिव केस में होंगे, तो ऑब्जेक्टिव केस में होंगे, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे। जैसे कि मान लीजिए ही रन्स फास्टर देन आई, यहाँ पे आई हो जाएगा, लेकिन अगर मान लीजिए ऐसे होता ही रन्स फास्टर देन और दो लोग होते हैं देन मी एंड हर, ठीक है। तो यहाँ पे दो प्रोनाउन है, रन्स के बाद जो है वर्ब के बाद दो प्रोनाउन है, एक तो मी है और यहाँ पे हर है। तो यहाँ पे हम आई नहीं कर सकते थे इसकी जगह मी की जगह, और ना ही हर की जगह सी कर सकते थे, ठीक है। यहाँ पे जो सब्जेक्ट होगा ही, वो हमेशा सब्जेक्टिव फॉर्म में होगा, लेकिन वर्ब के बाद की मैं बात कर रहा हूँ, जो भी प्रोनाउन आएगा अगर एक से अधिक होगा वो ऑब्जेक्टिव केस में होगा, अगर एक होगा तो सब्जेक्टिव केस में होगा। तो इसको आपको याद रखना है। तो यहाँ पे फिलहाल ऑप्शन ए राइट आंसर होगा आई। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है there is no difference between dash and me. तो दोस्तों बताइए यहाँ पे डैश की जगह पे क्या आएगा, योर सेल्फ, यू, योर्स या योर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आएगा option B you. There is no difference between, between यहाँ पे क्या है प्रीपोजिशन, और प्रीपोजिशन के बाद जो प्रोनाउन आता है वो ऑब्जेक्टिव केस में होता है। प्रीपोजिशन के बाद ऑब्जेक्टिव केस में ही प्रोनाउन आता है, ठीक है। तो यू का जो ऑब्जेक्टिव केस होता है वो यू ही होता है। आई का जैसे मी होता है तो यहाँ पे आई का यहाँ पे मी आ गया, लेकिन यू का यू ही होता है तो यू आ जाएगा यहाँ पे। अगर बात करते हैं वी की, तो वी का जो है अस होता है, दे का देम होता है।
ठीक है, तो यहाँ पे यू इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसके अलावा योर सेल्फ ये रिफ्लेक्सिव प्रोनाउन होता है, योर्स और यू, सॉरी योर, योर्स और योर, ये दोनों पजेसिव प्रोनाउंस होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो है बी राइट आंसर होगा, ऑप्शन बी यू। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, one must read the terms and condition dash. आगे जो है यहाँ पे क्या होगा, कमिटेडली, स्क्रूटनी, मेयरली, केयरफुली। तो दोस्तों one must read the terms and condition और इसके बाद जो है यहाँ पे एडवर्ब आना चाहिए। एडवर्ब जो कि किसी वर्ब की विशेषता बता रहे हैं कि वो काम किस तरह से किया जा रहा है। One must read the terms and condition क्या हो जाएगा यहाँ पे, तो दोस्तों जो सेंटेंस है उसके अनुसार केयरफुली, केयरफुली यहाँ पे रखेंगे तो सबसे सही सेंस यहाँ पे बनेगा। यानी कि किसी व्यक्ति को टर्म्स एंड कंडीशन को बहुत ही केयरफुली मतलब सावधानी से पढ़ना चाहिए। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा, केयरफुली। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। तो दोस्तों आप दिया गया है in each of following questions out of the given four alternative select the one which is opposite in meaning to the given word. तो दोस्तों अब आपको जो वर्ड दिया गया है उसका अपोजिट बताना है। विजनरी का, विजनरी का मीनिंग क्या होता है, तो दोस्तों इसका मतलब होता है काल्पनिक, काल्पनिक या जो है अव्यवहारिक, अव्यवहारिक। तो इसका जो है आपको बताना है अपोजिट क्या होगा। क्रिएटिव मतलब क्या होता है, क्रिएटिव मतलब होता है रचनात्मक, तो ये यहाँ पे नहीं होगा। प्रैग्मेटिक मतलब क्या होता है, तो इसका मीनिंग होता है व्यवहारिक, व्यवहारिक या जो है तथ्यात्मक। तो यही जो है इसका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। और यहाँ पे दिया गया है फ्यूचरिस्टिक, जिसका मतलब होता है फ्यूचर मतलब भविष्य, फ्यूचरिस्टिक मतलब जो भविष्य से संबंधित हो। इमेजिनेटिव मतलब क्या होता है, तो इसका मतलब होता है कल्पनाशील, कल्पनाशील। तो यहाँ पे बी ऑप्शन राइट आंसर है प्रैग्मेटिक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब आपको यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे भी अपोजिट बताना है किसका, ग्रिम का। ग्रिम मीनिंग क्या होता है, तो दोस्तों ग्रिम मीनिंग होता है विकट या कठोर या जो है भयानक। ठीक है, तो यहाँ पे जो है बताइए क्या हो जाएगा इसका। प्लीजेंट मतलब, प्लीजेंट मतलब होता है सुहावना, प्लीजेंट मतलब सुहावना या जो है रुचिकर हम कह सकते हैं, जो मन को अच्छा लगता हो, या जो है मनोहर हम कह सकते हैं, जो मन को अच्छा लगता हो। तो यही जो है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। ग्रिम मतलब विकट, कठोर या भयानक, और प्लीजेंट मतलब सुहावना, रुचिकर या मनोहर। ग्लूमी का मतलब क्या होता है, तो दोस्तों ग्लूमी मीन्स होता है उदास, सीवियर मतलब गंभीर, और हार्श मतलब होता है कठोर। तो ये जो है सिनोनिम हो जाएगा इसका, और प्लीजेंट बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों अब आपको दिया गया है in the following questions out of the four alternative select the word similar in meaning to the given word, यानी कि अब आपको इसका सिमिलर बताना है, यानी कि सिनोनिम। फिलिप, फिलिप का मीनिंग क्या होता है? तो दोस्तों फिलिप का मीनिंग होता है प्रोत्साहित करना या उकसाना, प्रोत्साहित करना या उकसाना जो है इसका मीनिंग होता है। तो अब आपको दिया गया है ऑप्शन ए फ्लिप। फ्लिप मतलब क्या होता है? फ्लिप मतलब एक तो होता है पलटना, फ्लिप मतलब क्या होता है? पलटना, और इसका एक मीनिंग होता है टक्कर मारना, तो ये नहीं होगा। नॉक मतलब खटखटाना, ये भी नहीं होगा। ब्लो मतलब फूंकना, ये भी नहीं होगा। बूस्ट मतलब क्या होता है? बूस्ट मतलब भी क्या होता है? बढ़ावा देना या उकसाना, ठीक है। तो यही जो है इसका राइट आंसर होगा। बूस्ट मतलब क्या होता है? बढ़ावा देना, बढ़ावा देना। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे ट्रेड का क्या बताना है, सिमिलर यहाँ पे भी बताना है। ट्रेड मतलब क्या होता है? ट्रेड मतलब होता है चलना, इसी से बना है ट्रेडमिल जिस पे वॉकिंग करते हैं, ठीक है, एक्सरसाइज करते हैं। तो यहाँ पे जो है ट्रेड, ट्रेड मतलब चलना होता है या कदम रखना, कदम रखना। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फॉलो मतलब, फॉलो मतलब पीछा करना, वॉक मतलब जो है टहलना या चलना भी होता है, और यही जो है इसका राइट आंसर होगा। रन मतलब होता है दौड़ना, ये नहीं होगा। क्लाइंब मतलब चढ़ना, ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा, वॉक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे भी सिमिलर बताना है कि इसका विंडिक्टिव, विंडिक्टिव का मीनिंग क्या होता है? तो दोस्तों इसका मीनिंग होता है प्रतिशोधी, प्रतिशोधी या जो बदला लेने की भावना रखता हो, या हम कह सकते हैं प्रतिकारशील, प्रतिकारशील। तो इसका क्या हो जाएगा? विंडी, विंडी मतलब एक तो होता है विंड मतलब हवा, विंडी मतलब हवादार, या जो है इसका मतलब तूफानी भी होता है। स्टॉर्मी मतलब भी तूफानी होता है। और रिवेंजफुल, रिवेंजफुल मतलब प्रतिशोधी ही हो जाएगा, जो बदला लेने की भावना रखता हो, ठीक है। और यही जो है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी। पीस लविंग मतलब शांति प्रिय, तो ये नहीं होगा, तो ऑप्शन सी यहाँ पे राइट आंसर होगा रिवेंजफुल। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों यहाँ पे देखा है ट्यूमल्टुअस। ट्यूमल्टुअस का मीनिंग क्या होता है? इसका मतलब होता है उतार चढ़ाव भरा, उतार चढ़ाव भरा या अशांति पैदा करने वाला, अशांति पैदा करने वाला, उतार चढ़ाव भरा या अशांति पैदा करने वाला। इसका बताना है आपको सिमिलर। तो दिया गया है कॉजिंग डिस्टर्बेंस, कॉजिंग डिस्टर्बेंस मतलब डिस्टर्बेंस मतलब अशांति, तो यही इसका राइट आंसर होगा, अशांति पैदा करने वाला, ठीक है, अशांति पैदा करने वाला, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा।
फिर अगला ऑप्शन है कॉजिंग फियर, मतलब डर पैदा करने वाला, ये नहीं होगा। कॉजिंग इलनेस, बीमारी पैदा करने वाला। कॉजिंग ग्रीफ, दुख पैदा करने वाला, ये सभी नहीं होंगे। कॉजिंग डिस्टर्बेंस बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब दोस्तों दिया गया है आपको find out which part of sentence has an error. यहाँ पे सेंटेंस के किस पार्ट में एरर है, अगर कोई एरर नहीं है तो आपका आंसर क्या होगा, ऑप्शन डी, नो एरर। दिया गया है needlessly to say we need more environmentalist on this planet. बताइए जो है यहाँ पे क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है दिया गया है नीडलेसली टू से, यहाँ पे जो है नीडलेसली नहीं होगा बल्कि क्या होगा, needless, needless to say, needless to say, जो कि एक ईडियम होता है और ये किसी बात को एम्फेसाइज करने के लिए, यानी कि उस बात पर जोर देने के लिए होता है, यानी कि ये बात पूरी तरह से स्पष्ट है, इस बात को कहने की जरूरत नहीं है, इसका मीनिंग ये होता है। तो needless to say we need more environmentalist on this planet, यानी कि ये कहने की जरूरत नहीं है, हमें ज़रूरत है और ज़्यादा पर्यावरणविद की ऑन दिस प्लैनेट, इस प्लैनेट पर। तो यहाँ पे जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर होगा। ए पार्ट में गलती है तो ए ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, a debit card is similar to a credit card but unlike a credit card the money came directly from the user's bank account when performing a transaction. तो बताइए इसमें जो है सेंटेंस में किस पार्ट में एरर है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे a debit card is similar to a credit card, यानी कि डेबिट कार्ड जो है से, अ, क्रेडिट कार्ड की तरह ही होता है, but unlike a credit card, लेकिन क्रेडिट कार्ड के विपरीत the money came directly from the, तो क्या यहाँ पे केम सही है? तो दोस्तों यहाँ पे केम नहीं होगा, बल्कि यहाँ पे जो है जो सेंटेंस है प्रेजेंट टेंस में है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे कम्स आएगा। ठीक है, मनी ये अनकाउंटेबल नाउन है और इसके लिए जो वर्ब आएगी सिंगुलर वर्ब आएगी, तो यहाँ पे कम नहीं होगा बल्कि कम्स होगा। ठीक है, कम्स यहाँ पे हो जाएगा, the money comes directly from the users bank account, लेकिन क्रेडिट कार्ड के विपरीत जो है मनी डायरेक्टली आता है यूजर के अकाउंट से व्हेन परफॉर्मिंग ए ट्रांजेक्शन, जब एक ट्रांजेक्शन को परफॉर्म किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है किस पार्ट में एरर है, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब यहाँ पे आपको दिया गया है the Delhi police organise a mega function at the Thyagaraj stadium to promote self defence training for women and girls. बताइए किस पार्ट में एरर है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखेंगे the Delhi police organise, the Delhi police जो कि एक यूनिट की तरह कार्य कर रही है और इसके साथ जो वर्ब आएगी वो सिंगुलर वर्ब आएगी, तो यहाँ पे ऑर्गेनाइज नहीं होगा बल्कि ऑर्गेनाइजेस होगा। ठीक है, द दिल्ली पुलिस ऑर्गेनाइजेस, हालांकि जो पुलिस होता है, पुलिस जो वर्ड है ये हमेशा प्लूरल फॉर्म में आता है, मतलब इसके साथ जो वर्ब आती है वो हमेशा प्लूरल वर्ब आती है, लेकिन द दिल्ली पुलिस है तो यहाँ पे ये यूनिट की तरह कार्य कर रही है, इसलिए जो है इसके साथ जो है सिंगुलर वर्ब आएगी। The Delhi police organises, Delhi police organise करती है ए मेगा फंक्शन, एक मेगा फंक्शन ऑर्गेनाइज करती है एट द त्यागराज स्टेडियम। कहाँ पे? त्यागराज स्टेडियम पर। To promote self defence training, self defence training को प्रमोट करने के लिए फॉर वीमेन एंड गर्ल्स, महिलाओं और लड़कियों के लिए। तो यहाँ पे किस पार्ट में गलती है? तो यहाँ पे जो है ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब आपको दिया गया है find out which part of sentence has an error. यहाँ पे भी एरर बताना है। दिया गया है if the sun and moon were balanced, which means if heat and cold are in equilibrium, the person is healthy. बताइए किस पार्ट में एरर है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे if the sun and moon दिया गया है तो यहाँ पे मून के पहले भी द लगेगा। If the sun and the moon were balanced, तो जो भी इस ब्रह्मांड में यूनिक चीज़ें हैं उनके पहले द लगता है, जैसे the sun, the moon, the earth, the pole star, the world, इस तरह से जो भी यूनिक चीज़ें हैं उनके पहले द लगता है। तो यहाँ पे द लगेगा मून के पहले, यानी कि if the sun and the moon were balance, अगर सन और मून बैलेंस्ड होते मतलब संतुलित होते, which means if heat and cold are in equilibrium, equilibrium मतलब संतुलित, यानी कि इसका मतलब अगर गर्मी और सर्दी संतुलित होते, द पर्सन इज हेल्दी, तो मनुष्य क्या होता, हेल्दी होता। तो यहाँ पे किस पार्ट में एरर है? यहाँ पे भी ऑप्शन ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन है, why is that they can develop only a certain aspect of their life and not realise their full potential. तो दोस्तों यहाँ पे बताइए किस पार्ट में गलती है। तो आप देखेंगे why is that they can develop only a certain aspect of their life, यहाँ पे ये देयर नहीं होगा, यहाँ पे देयर ये वाला होगा, जो कि दे का पॉजेसिव प्रोनाउन होता है देयर, तो देयर लाइफ यहाँ पे ये वाला होगा। यहाँ पे भी आप देखेंगे देयर यही वाला है। Why is that they can develop only a certain aspect of life, यानी कि ऐसा क्यों है कि वे जो है डेवलप कर सकते हैं ओनली ए सर्टेन एस्पेक्ट, यानी कुछ, अ, निश्चित पहलू जीवन के उसी को ही डेवलप कर पाते हैं, एंड नॉट रियलाइज, और रियलाइज नहीं कर पाते हैं देयर फुल पोटेंशियल, अपनी फुल पोटेंशियल यानी अपनी पूरी क्षमता को रियलाइज नहीं कर पाते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, बी पार्ट में गलती है तो बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, नेक्स्ट है। तो दोस्तों अब आपको दिया गया है in the following questions out of the four alternatives select the alternative which is the best substitute for the sentence. यहाँ पे सेंटेंस जो दिया गया है इसके लिए आपको एक वर्ड बताना है, complete with regard to every detail.
तो दोस्तों यहाँ पे complete with regard to every detail, यानी कि हर डिटेल से, हर डिटेल के संबंध में, कंप्लीट मतलब पूर्ण, हर डिटेल के संबंध में पूर्ण हो, तो उस चीज़ को क्या कहेंगे जो हर डिटेल से पूर्ण हो, हर तरह से पूरी पूर्ण हो। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए दिया गया है थोरो, तो थोरो ही इसका राइट आंसर होगा। थोरो का मतलब होता है संपूर्ण, इसी से बनता है थोरोली, जिसका मतलब होता है अच्छी तरह से। और यहाँ पे दिए गए हैं, यहाँ पे दिए गए हैं लैकाडेजिकल, लैकाडेजिकल इसका मतलब क्या होता है? तो दोस्तों लैकाडेजिकल का मतलब होता है कि भावुक। लैक्स मतलब क्या होता है? तो दोस्तों लैक्स का मतलब होता है ढीला या शिथिल, ढीला या शिथिल। और यहाँ पे करसरी का मतलब क्या होता है? करसरी का मतलब होता है सतही। तो थोरो यहाँ पे जो है बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों अब दिया गया है द फैकल्टी और power of using one's will. तो दोस्तों फैकल्टी और पावर यानी कि शक्ति, ऑफ यूजिंग वंस विल, किसी की इच्छा का उपयोग करने की शक्ति, तो इसको क्या कहते हैं? इसको कह सकते हैं इच्छा शक्ति। हिंदी में अगर कहेंगे इसके लिए एक वर्ड तो इच्छा शक्ति हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? एंटागोनिज्म, इसका मतलब होता है विरोध। अवर्जन का मतलब क्या होता है? घृणा या अरुचि, घृणा या अरुचि, तो ये दोनों नहीं होंगे। रिजेक्शन मतलब क्या होता है? रिजेक्ट करना, ये भी नहीं होगा। यहाँ पे दिया है वॉलिशन, वॉलिशन का मतलब होता है इच्छा शक्ति या संकल्प। इसका मतलब क्या होता है? इच्छा शक्ति या संकल्प, और यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी वॉलिशन। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है a liquid with healing, magical और पॉइजनस प्रॉपर्टीज। तो यहाँ पे इसके लिए एक वर्ड बताना है। ए लिक्विड मतलब ऐसा लिक्विड जो कि हीलिंग, जिसमें हीलिंग प्रॉपर्टी हो, मैजिकल प्रॉपर्टी हो यानी चमत्कारिक प्रॉपर्टी हो, और पॉइजनस या जहरीली प्रॉपर्टी हो, तो उसके लिए एक वर्ड क्या होगा? विस्कस मतलब होता है चिपचिपा, तो ये तो होगा नहीं। पोषण मतलब क्या होता है? पोषण मतलब होता है कि पीने की दवा, पीने की दवा या मिश्रित औषधि, मिश्रित, मिश्रित औषधि। डलसेट मतलब क्या होता है? तो दोस्तों डलसेट का मतलब होता है आनंदकर, यानी जो आनंद देने वाला हो, आनंदकर या मीठा, तो ये भी नहीं होगा, चिपचिपा भी नहीं होगा। और यहाँ पे दिया है लूसियस, तो दोस्तों यहाँ पे जो है लूसियस ये भी नहीं होगा। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है स्वादिष्ट, स्वादिष्ट। तो यहाँ पे राइट आंसर इसका ऑप्शन बी हो सकता है, पोशन। पोशन मतलब पीने की दवा। पीने की दवा जो है हीलिंग प्रॉपर्टी भी होती है, मैजिकल यानी चमत्कारिक गुण भी हो, उसमें हो सकते हैं, और पॉइजनस और जहरीली भी हो सकती है, दवाएँ जहरीली भी होती हैं। तो ऑप्शन बी ही इसका राइट आंसर हो जाएगा, पोशन। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, a state of disorder due to absence और नॉन रिकॉग्निशन ऑफ अथॉरिटी और other controlling system. A state of disorder मतलब अव्यवस्था की स्थिति ड्यू टू एब्सेंस और नॉन रिकॉग्निशन ऑफ अथॉरिटी, किसकी वजह से? नॉन रिकॉग्निशन यानी कि कोई उसको मानता नहीं है, या एब्सेंस मतलब अनुपस्थिति, अनुपस्थिति की वजह से या नॉन रिकॉग्निशन की वजह से, किसकी? अथॉरिटी की वजह से, मतलब कोई अथॉरिटी है उसको कोई मानता नहीं या उसकी अनुपस्थिति है, और अदर कंट्रोलिंग सिस्टम या फिर और कोई कंट्रोलिंग सिस्टम है तो उसकी अनुपस्थिति में जो अव्यवस्था होती है उसके लिए एक वर्ड क्या होगा? ऑप्शन ए दिया गया है एनार्की। एनार्की का मतलब होता है अराजकता या शासनहीनता, तो यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। इसका मतलब क्या होता है? अराजकता। तो किसी कंट्रोलिंग सिस्टम को अगर कोई मान नहीं रहा है या उसकी अनुपस्थिति में जो डिसऑर्डर होता है उसको क्या कहते हैं? अराजकता कहते हैं, और एनार्की यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे दिया गया है ब्रिडल। ब्रिडल मीनिंग क्या होता है? इसका मतलब होता है लगाम। और यहाँ पे दिया गया है एसेंडेंसी, तो इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है प्रभुत्व, तो ये नहीं होंगे दोनों। और डोमिनियन मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है अधिराज्य, अधिराज्य। तो ऑप्शन ए ही यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, एनार्की। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों अब आपको दिया गया है in each of following questions four words are given, out of which one word is incorrectly spelled, select the incorrectly spelled word. तो दोस्तों अब आपको जो है क्वेश्चंस में चार वर्ड्स दिए गए हैं जिसमें से एक, कोई एक जो है उसकी स्पेलिंग सही नहीं है, तो उस वर्ड को आपको बताना है। पहला आपको दिया गया है यहाँ पे एब्रीवेट। एब्रीवेट का मतलब क्या होता है? तो दोस्तों इसका मतलब होता है संक्षिप्त करना, संक्षिप्त करना। तो यहाँ पे इसकी स्पेलिंग बिल्कुल सही है। और यहाँ पे दिए गए एकोमोडेट। एकोमोडेट का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है समायोजित करना, समायोजित करना या स्थान देना। तो इसकी भी स्पेलिंग जो है बिल्कुल सही है। और यहाँ पे दिए गए एडमिटेंस। एडमिटेंस इसका मतलब होता है प्रवेश, और यहाँ पे इसकी भी स्पेलिंग बिल्कुल सही है। यहाँ पे दिया गया एग्रेसर, तो दोस्तों यहाँ पे इसकी स्पेलिंग सही नहीं है। यहाँ पे अग्रेसर, इसकी सही स्पेलिंग क्या होगी? यहाँ पे डबल एस ओ आर होगा, यहाँ पे ई की जगह ओ हो जाएगा, एग्रेसर। इसका मतलब क्या होता है? तो इसका मतलब होता है आक्रामक।
ठीक है, तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर होगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे भी इनकरेक्टली स्पेल्ड जो वर्ड है, एक वर्ड है, उसको बताना है। दिया गया है वेलोसिटी। वेलोसिटी मतलब होता है वेग, और इसकी स्पेलिंग देखेंगे तो बिल्कुल सही है वेलोसिटी की स्पेलिंग। विस्कोसिटी, तो दोस्तों यहाँ पे विस्कोसिटी इसकी स्पेलिंग जो है यहाँ पे सही नहीं है, यहाँ पे सी I T Y नहीं होगा बल्कि V I S C O S I T Y होगा। ठीक है, यहाँ पे मैं अलग लिख देता हूँ विस्कोसिटी, ये जो है इसकी स्पेलिंग होगी और इसका मतलब होता है श्यानता। बाकी यहाँ पे दिया गया है वेरिएबिलिटी, और इसका जो मीनिंग होता है, इसका मीनिंग होता है परिवर्तनशील, परिवर्तनशीलता, परिवर्तनशीलता जो है इसका मीनिंग हो जाएगा। और यहाँ पे इसकी स्पेलिंग जो है बिल्कुल सही है। वेजिटेरियन, इसका भी स्पेलिंग सही है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा, विस्कोसिटी। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो दोस्तों अब आपको यहाँ पे दिया गया है in each of the following questions out of the four alternative select the alternative which best expresses the meaning of the given idiom और फ्रेज। यहाँ पे आपको ईडियम या फ्रेज दिया गया होगा, उसके लिए सही मीनिंग आपको ऑप्शन से बताना है। दिया गया है excuse my French, excuse my French जो कि ईडियम है और इसका मतलब होता है अभद्र भाषा या गाली गलौज के लिए माफ़ी मांगना, अभद्र भाषा या गाली गलौज के लिए माफ़ी मांगना। ठीक है, तो यहाँ पे जो है इसके लिए राइट आंसर बताइए क्या होगा, अभद्र भाषा या गाली गलौज के लिए माफ़ी मांगना। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे पहला ऑप्शन है use to apologise for swearing. तो दोस्तों स्वेरिंग का मतलब क्या होता है, स्वेरिंग का मतलब होता है गाली गलौज। एक तो स्वेयर मतलब शपथ लेना होता है, स्वेरिंग मतलब शपथ ग्रहण हो जाएगा, लेकिन स्वेरिंग का मतलब गाली गलौज भी होता है, गाली गलौज। तो यही जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, use to apologise for swearing, option A यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिया गया है a lot on your plate. तो दोस्तों a lot on your plate इसका मतलब क्या होता है कि बहुत सारी जिम्मेदारियां होना। ठीक है, बहुत सारी जिम्मेदारियां होना या बहुत सारा काम होना। तो इसके लिए आप एक वर्ड यहाँ पे बताइए क्या होगा, बहुत सारी जिम्मेदारियां होना, a lot on your plate. तो दोस्तों यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए है हैविंग मेनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज। तो यही इसका राइट आंसर होगा, हैविंग मेनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज यानी बहुत सारी जिम्मेदारियों के साथ। तो ए ऑप्शन राइट आंसर होगा। हैविंग ए लार्ज मील ये नहीं होगा, हैविंग वेल्थ इन एब्यूडेंस यानी प्रचुर मात्रा में धन होना ये भी नहीं होगा। और अगला है having something which causes envy, envy मतलब ईर्ष्या, मतलब ऐसा कुछ होना जिससे ईर्ष्या उत्पन्न हो, तो ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है, तो दोस्तों अब यहाँ पे भी आपको ईडियम या फ्रेज दिया गया है, इसका आपको मीनिंग बताना है। To quit on someone, to quit on someone, इसका मीनिंग क्या होता है? तो दोस्तों ये ईडियम है, इसका मतलब होता है किसी की मदद या समर्थन करना छोड़ देना, किसी की मदद या समर्थन करना छोड़ देना, समर्थन करना छोड़ देना, खास तौर से तब जब वो मुसीबत में हो, ठीक है, करना छोड़ देना। तो इसके लिए जो है यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा? To fire someone from a job, किसी को जॉब से निकाल देना, ये नहीं होगा। टू चीट विथ समवन, किसी को धोखा देना, ये भी नहीं होगा। To give up on a difficult person, ये भी नहीं होगा। और फिर दिया गया है टू स्टॉप हेल्पिंग समवन, किसी की मदद करना बंद कर देना, specially when the support is needed, और तब जब उसको सपोर्ट की ज़रूरत है। तो यही जो है इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब आपको यहाँ पे दिए गए हैं in the following question sentences have been given in direct और इनडायरेक्ट स्पीच। सेंटेंस आपको या तो डायरेक्ट स्पीच में या इनडायरेक्ट स्पीच में दिया होगा, जिसका आपको डायरेक्ट दिया है तो इनडायरेक्ट बताना है, इनडायरेक्ट है तो डायरेक्ट बताना है। दिया गया है the kidnappers said if you do not pay the ransom we will kill the boy, यानी कि किडनैपर ने कहा अगर आप जो है रैंसम पे नहीं करते हो तो हम क्या करेंगे, बॉय को, लड़के को किल कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो है ये जो रिपोर्टेड स्पीच है इम्परेटिव सेंटेंस है, और इसमें आपको जो सेंस मिल रहा है वो धमकी का मिल रहा है, तो इसलिए यहाँ पे सैड की जगह क्या हो जाएगा, थ्रेटेंड, द किडनैपर्स थ्रेटेंड, और फिर जो है रिपोर्टेड स्पीच टू के साथ जो है जोड़ी जाएगी, to kill the boy if, और यहाँ पे यू का क्या हो जाएगा, if you do not pay the ransom, तो यू जो है सेकंड पर्सन है, किसके अनुसार चेंज होगा, तो ये ऑब्जेक्ट के अनुसार, द किडनैपर सैड, तो यहाँ पे ऑब्जेक्ट है नहीं, लेकिन हम जो है यहाँ पे क्या मान लेंगे, सैड टू देम, ठीक है। तो यहाँ पे जो है किससे कहा होगा, उनके पेरेंट्स से कहा होगा या किसी उनके रिलेटिव से कहा होगा, तो यहाँ पे देम कर लेंगे, ठीक है। तो देम के अनुसार यहाँ पे दे आ जाएगा, इफ दे, और यहाँ पे डू नॉट है, डू नॉट का डिड नॉट हो जाएगा, बिल्कुल सही है, did not pay the ransom, और यही जो है इसका राइट आंसर होगा। बाकी ऑप्शंस में देखेंगे the kidnappers said that if they paid not the ransom, ये गलत हो जाएगा, यहाँ पे सैड आया है और यहाँ पे सेंटेंस का स्ट्रक्चर भी सही नहीं है। The kidnapper said to them, said यहाँ पे भी आ गया, if you do not pay, यहाँ पे डू नॉट ही आ गया, जबकि यहाँ पे डिड नॉट होना चाहिए था। द किडनैपर्स थ्रेटेंड, यहाँ पे थ्रेटेंड आया है, ठीक है, लेकिन आगे देखेंगे दैट, यहाँ पे दैट आ गया, बल्कि टू से यहाँ पे जुड़ना चाहिए था। That if the parents of boy did not pay the ransom the boy will be killed, यहाँ पे बॉय विल बी किल्ड आ गया, यहाँ पे एक्टिव वॉइस में इसको पैसिव वॉइस में बदल दिया गया, और भी कई कमियां हैं तो डी ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन ए ही यहाँ बिल्कुल राइट आंसर हो सकता है। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिया गया है ugh there is a slug in my lettuce waiter he cried. तो दोस्तों यहाँ पे दिया गया है ही क्राइड मतलब वो चिल्लाया, उग, और यहाँ पे एक्सक्लेमेटरी साइन है, यानी एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है ये। There is a lettuce, sorry there is a slug in my lettuce, मेरे लेट्यूस यानी सलाद में एक स्लग, स्लग मतलब गंदगी, एक गंदगी है। तो यहाँ पे जो है इसका इनडायरेक्ट स्पीच क्या होगा, तो ये एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। तो यहाँ पे जो है जो ही क्राइड है रिपोर्टिंग वर्ब, इसके अनुसार यहाँ पे एक्सक्लेम्ड करके आ जाएगा, exclaimed with disgust. Option B में देखेंगे ही एक्सक्लेम्ड विथ डिस्गस्ट, यानी कि वो घृणा से चिल्लाया। That there was a slug in his lettuce, that लगाएंगे और फिर जो है देयर वाज, देयर इज का टेंस बदल जाएगा, देयर इज का बन जाएगा there was a slug in my का बन जाएगा हिज, माई फर्स्ट पर्सन है और ये सब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा तो हिज आ जाएगा, his lettuce and called the waiter, और वेटर को बुलाया। तो यही जो है इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। यहाँ पे ऑप्शन ए में देखेंगे ही सैड उग, यहाँ पे जो उग है ये एक्सक्लेमेटरी वर्ड है, ठीक है। तो जब हम इनडायरेक्ट स्पीच बनाते हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस का तो जो भी एक्सक्लेमेटरी वर्ड होता है वो हट जाता है। यहाँ पे ही सैड उग ये गलत हो जाएगा। यहाँ पे भी देखेंगे सी ऑप्शन में he said to the waiter that ugh there was a slug, ये भी गलत हो जाएगा। He asked the waiter that there was a slug in his lettuce, तो यहाँ पे जो है जो रिपोर्टेड स्पीच है उसका उसके सेंस के अनुसार यहाँ पे नहीं दिया गया है, यहाँ पे आस्क दिया गया है, बल्कि यहाँ पे ही एक्सक्लेम्ड विद डिस्गस्ट ये बिल्कुल सही होगा। तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है I hope you will have a good journey I said, I also said good bye. तो दोस्तों ये डायरेक्ट स्पीच है, इसका इनडायरेक्ट आपको बताना है। तो यहाँ पे जो है I said, यहाँ पे लास्ट में देखेंगे I said good bye दिया गया है, तो गुड बाय के लिए आ जाता है आई बेड, गुड बाय कहने के लिए आई बेड करके आ जाएगा, ठीक है। सब्जेक्ट आई है तो आई बेड हो जाएगा, आई बेड, यहाँ पे हिम आ गया। I said के बाद यहाँ पे ऑब्जेक्ट नहीं दिया गया है तो इमेजिन हम कर लेते हैं I said to him भी हो सकता था या हर भी हो सकता था या देम भी हो सकता था, इसमें से जो ऑप्शन में आपको मिल रहा वो जो है आपको लेना है। तो यहाँ पे हिम आ गया तो हिम सही है। I bade him good bye and hoped that, that लगाया, फिर जो है you will have a good journey इसका बना दिया गया he would have a good journey. You का you second person है, ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा, ही के अनुसार तो ही बन जाएगा, ठीक है, और विल हैव का वुड हैव हो जाएगा ए गुड जर्नी, और यही जो है इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए। इसके अलावा बी ऑप्शन में देखेंगे I said that I hoped With goodbye that he will have a good journey, तो यहाँ पे ये गलत हो जाएगा, सेंटेंस का स्ट्रक्चर ही नहीं सही है। और विल हैव का यहाँ पे आप देखेंगे विल हैव ही दिया गया है। I was hopeful that he will have, यहाँ पे विल हैव आ गया। आई सैड हिम गुड बाय, तो गुड बाय के लिए जो है बेड हिम करके आता है, यहाँ पे सैड आया है तो इसलिए गलत हो जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है you use to be good at grammar said I, why have you neglected it. तुम ग्रामर में अच्छे हुआ करते थे, मैंने कहा। Why have you neglected it, तुमने इसको नेग्लेक्ट क्यों कर दिया, यानी अनदेखा क्यों कर दिया। तो यहाँ पे आप देखेंगे जो रिपोर्टेड स्पीच है, जो पहला पार्ट है यहाँ पे, इससे लग रहा है कि उसको ध्यान दिलाया जा रहा है, रिमाइंड कराया जा रहा है कि तुम पहले अच्छे ग्रामर में हुआ करते थे। तो यहाँ पे I said का बन जाएगा आई रिमाइंडेड। ऑप्शन सी में आप देखेंगे आई रिमाइंडेड है, आई रिमाइंडेड, और यहाँ पे ऑब्जेक्ट हिम आ गया है जो कि इमेजिन किया गया है, आई रिमाइंडेड हिम दैट लगेगा। फिर जो है ही यूज टू, अब यहाँ पे यू है, you use to be good at grammar, तो you second person है जो कि ऑब्जेक्ट के अनुसार चेंज होगा, तो ही आ जाएगा, he use to be good at grammar. And asked, यहाँ पे आगे है why have you neglected it, ये क्वेश्चन है तो उसके लिए यहाँ पे आस्क्ड आ जाएगा इंट्रोगेटिव के लिए, आस्क्ड वाई, और यहाँ पे यू का बन जाएगा ही, और have you neglected it present perfect है, इसका पास्ट परफेक्ट बन जाएगा ही हैड नेग्लेक्टेड it. तो सी ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। और यहाँ पे हैड बाद में आएगा क्योंकि जब इनडायरेक्ट बनाते हैं तो इंट्रोगेटिव का अफर्मेटिव बन जाता है, ठीक है। वाई हैड ही नहीं होगा बल्कि वाई ही हैड जो है यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है, अब आपको दिया गया है I invited Rama to come for a drive for the following day. तो दोस्तों ये जो है इनडायरेक्ट स्पीच है, इनडायरेक्ट स्पीच है, इसका जो है डायरेक्ट आपको बताना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे फॉलोइंग डे दिया गया है, फॉलोइंग डे आता है इनडायरेक्ट स्पीच में, लेकिन डायरेक्ट स्पीच में आपको इसकी जगह पे देखने को मिलेगा टुमारो। तो अब जो है ऑप्शन से आप एलिमिनेट कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे फॉलोइंग डे आया इसको एलिमिनेट कर दीजिए। द नेक्स्ट डे आया, ये भी आता है टुमारो के लिए, ये भी हट जाएगा, ये इनडायरेक्ट स्पीच में आता है, डायरेक्ट में नहीं। और सी ऑप्शन में देखेंगे will you come for for a drive the following day, ये भी गलत हो जाएगा। डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। I said, मैंने कहा Rama would you like to come for a drive tomorrow, ठीक है, मैंने कहा रामा से क्या तुम आना चाहोगे एक ड्राइव के लिए कल, तो डी ऑप्शन इसका राइट आंसर होगा। यहाँ पे जो है इसका इनडायरेक्ट ये दिया गया है आई इनवाइटेड रामा, मैंने रामा को इनवाइट किया to come for a drive, drive के लिए आने के लिए द फॉलोइंग डे, टुमारो का बन जाएगा द फॉलोइंग डे। तो डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो गया। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब आपको दिया गया है in the following questions a sentence has been given in active और पैसिव वॉइस। तो अब आपको सेंटेंस एक्टिव या पैसिव वॉइस में दिया होगा। अगर एक्टिव में है तो उसका पैसिव बताना है, पैसिव में है तो उसका एक्टिव बताना है। दिया गया है they are pulling down the old theatre. तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे ये एक्टिव वॉइस में है और टेंस सबसे पहले देखना होता है। टेंस कौन सा है, they are pulling down, present continuous है। और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का जब हम पैसिव बनाते हैं तो इज, एम या आर आता है, प्लस बीइंग आता है और वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। बाकी आपको पता ही है कि ऑब्जेक्ट जो है वो पहले आ जाता है और सब्जेक्ट जो है बाद में चला जाता है। Pulling down the old theatre, the old theatre ये ऑब्जेक्ट है, ये पहले आ जाएगा द ओल्ड थिएटर, और इसके अनुसार जो है यहाँ पे वर्ब आएगी इज बीइंग पुल्ड डाउन, और बाई देम यहाँ पे दे का बन जाएगा बाई देम। यहाँ पे नहीं दिया गया है क्योंकि ये अन, अनइम्पॉर्टेंट सब्जेक्ट है, तो यहाँ पे इसको लगाने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये अंडरस्टूड होता है। तो ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। बी में देखेंगे the old theatre was pulled down, यहाँ पे वाज आ गया इसलिए गलत। The old theatre is pulling down, केवल यहाँ पे इज आया, बीइंग नहीं आया, और पुलिंग डाउन है तो इसलिए गलत हो जाएगा। वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए pull down. The old theatre has been, यहाँ पे हैज बीन आ गया इसलिए गलत होगा। तो ऑप्शन ए बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है। अब आपको दिए गए हैं the organisers will exhibit the paintings till the end of the month. तो दोस्तों यहाँ पे जो है एक्टिव वॉइस में दिया गया है, इसका पैसिव बताना है, और टेंस आप देखेंगे तो यहाँ पे द ऑर्गेनाइजर्स विल एग्जिबिट, तो दोस्तों यहाँ पे जो है विल है यानी फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस है, और फ्यूचर इंडेफिनिट का जब हम पैसिव बनाते हैं तो क्या होता है, हेल्पिंग वर्ब विल बी होता है और वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है। तो इसके अलावा जो भी आपको दिख रहा हो हटा दीजिए। और यहाँ पे द पेंटिंग्स ये ऑब्जेक्ट है तो ऑब्जेक्ट पहले आएगा, the paintings will be exhibiting, तो एग्जिबिटिंग नहीं होगा, यहाँ पे वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी तो इसलिए ये गलत हो जाएगा। The paintings will be presented, यहाँ पे एग्जिबिटेड होना चाहिए बल्कि यहाँ पे प्रेजेंटेड दे दिया गया इसलिए गलत हो जाएगा। An exhibition of the painting will be held, ये गलत हो जाएगा। ऑप्शन डी देखेंगे the paintings will be exhibited by the organisers till the end of the month, ये जो है यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है दिया गया है he expected us to offer him a job. तो दोस्तों यहाँ पे जो है इसका पैसिव बताना है। ही एक्सपेक्टेड अस, यहाँ पे अस है, ये ऑब्जेक्ट है तो ये जो है पहले आ जाएगा, और अस का जो है सब्जेक्टिव फॉर्म क्या होता है वी, तो यहाँ पे वी आ जाएगा, वी। और ये टेंस कौन सा है, एक्सपेक्टेड पास्ट इंडेफिनिट है, ही एक्सपेक्टेड पास्ट इंडेफिनिट है, तो पास्ट इंडेफिनिट का जब पैसिव बनाते हैं तो वाज या वर आता है, वाज या वर, और वर्ब की थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पे वर आ गया, वी के लिए जो है वर आएगा, वी वर एक्सपेक्टेड और to offer him a job, यही जो है इसका राइट आंसर है option B, we were expected to offer him a job. फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है name the figure of speech in the following line. यहाँ पे जो है आपको जो लाइन दी गई है इसमें फिगर ऑफ स्पीच का नाम बताना है। दिया गया है why then O brawling love O loving hate. Why then मतलब ऐसा क्यों, ओ ब्रॉलिंग लव, ओ प्यारे लव, ओ लविंग हेट। और यहाँ पे आप देखेंगे ओ लविंग हेट, लविंग और हेट एक दूसरे के अपोजिट है। तो जब किसी सेंटेंस में आपको दो वर्ड्स एक दूसरे के अपोजिट मिल जाए तो वहाँ पे कौन सा फिगर ऑफ स्पीच होता है, ऑक्सीमोरॉन। इसमें किसी व्यक्ति या वस्तु या किसी भाव की दो विपरीत क्वालिटीज़ को एक साथ दर्शाया जाता है। तो ओ लविंग हेट दो विपरीत क्वालिटीज़ हैं, तो यहाँ पे ऑक्सीमोरॉन हो जाएगा, ऑप्शन डी। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब आपको यहाँ पे दिया गया है O fame if I took delight in thy praises. Thy का मतलब होता है योर, ये जो है पहले इंग्लिश में यूज होती थी पोएम वगैरह में, तो यहाँ पे दाई का मतलब होता है your. The figure of speech is, इसमें जो है फिगर ऑफ स्पीच बताना है। ओ फेम मतलब, फेम मतलब प्रसिद्धि, प्रसिद्धि को संबोधित करके कहा जा रहा है O fame if I took delight in thy praises, अगर मैं तुम्हारी प्रेजेस मतलब प्रशंसा में, टुक डिलाइट मतलब खुश होता हूँ, अगर मैं तुम्हारी प्रशंसा में खुश होता हूँ, तो इसके लिए जो है यहाँ पे क्या होगा, पर्सोनिफिकेशन या अपोस्ट्रोफी या ओनोमोटोपोइया या मेटाफर। तो दोस्तों यहाँ पे जो है राइट आंसर हो जाएगा अपोस्ट्रोफी, ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर होगा अपोस्ट्रोफी। अगर जो है किसी सेंटेंस में किसी निर्जीव वस्तु या किसी भाववाचक संज्ञा या जो है किसी मृत व्यक्ति को ऐसे संबोधित किया जाता है जैसे कि वो जीवित प्राणी हो, जीवित इंसान हो, तो वहाँ पे जो है क्या होता है, अपोस्ट्रोफी होता है। तो यहाँ पे जो है फेम, फेम जो कि एक एब्स्ट्रैक्ट नाउन यानी भाववाचक संज्ञा है, तो उसको संबोधित किया जा रहा है, तो इसलिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, अपोस्ट्रोफी। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, अगला है the waves thundered on the shore. यहाँ पे फिगर ऑफ स्पीच बताना है। वेव्स मतलब लहरें, थंडर्ड ऑन द शोर किनारे पर गरजी, तो इसके लिए जो है राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन ए है पर्सोनिफिकेशन, सिमिली, फिर अगला है, फिर है हाइपरबोली, मेटाफर। तो दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, option A personification. The waves thundered, waves यानी लहरों को बताया जा रहा है वो गरजी। तो जब भी किसी निर्जीव वस्तु या जो है भाववाचक संज्ञा को ऐसे दर्शाया जाएगा जैसे कि वो इंसान हो या कोई जीवित प्राणी हो, तो वहाँ पे जो है पर्सोनिफिकेशन होता है। यहाँ पे संबोधित जहाँ पे किया जाता है वहाँ तो अपोस्ट्रोफी होता है, लेकिन जहाँ पे केवल दर्शाया जाता है, संबोधित नहीं किया जाता, तो वहाँ पे पर्सोनिफिकेशन होता है, जिसको हिंदी में कहते हैं मानवीकरण। तो यहाँ पे ऑप्शन ए राइट आंसर है पर्सोनिफिकेशन। फिर दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट है Rearrange the parts of sentence in correct order. यहाँ पे आपको जो है सेंटेंस के पार्ट दिए गए हैं जिनको रीअरेंज करना है ताकि एक मीनिंगफुल सेंटेंस बन सके। दिया गया although not all those who study, यानी कि हालांकि वे लोग जो स्टडी करते हैं, वे सभी लोग जो स्टडी करते हैं, नॉट मतलब नहीं। यहाँ पे क्या ले सकते हैं इसके बाद, बेटर थिंकर्स एंड लीडर्स, यानी अच्छे विचारक और नेता, ये इसके बाद लेंगे तो कोई सेंस बनेगा नहीं। क्यू को लेंगे तो बिकम फिलोसफर्स, दे बिकम, ये भी नहीं बनेगा। यहाँ पे आर को ले सकते हैं, although not all those who study logic और फिलोसफी, हालांकि वे लोग, वे सभी लोग जो स्टडी करते हैं लॉजिक और फिलोसफी या फिलोसफी को, मे बिकम फिलोसफर्स दे बिकम। तो यहाँ पे इस, इसके बाद क्यू को ले सकते हैं, तो आर फिर क्यू और उसके बाद पी को लेना पड़ेगा, यानी कि although not all those who study logic और philosophy may become philosophers they become better thinkers and leaders, यानी कि हालांकि वे लोग जो, वे सभी लोग जो स्टडी करते हैं लॉजिक या फिलोसफी वो नहीं बनते हैं, नॉट है तो यहाँ पे नहीं बनते हैं फिलोसफर्स, दे बिकम वो बन जाते हैं, क्या बन जाते हैं, बेटर थिंकर्स, अच्छे विचारक और नेता। तो ये जो है सीक्वेंस यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, R Q P. Right answer क्या हो जाएगा, R Q P, option C. फिर दोस्तों अगला क्वेश्चन लेते हैं, अगला है, अब यहाँ पे आपको दिया गया है, यहाँ पे भी एक्टिव वॉइस पैसिव वॉइस का क्वेश्चन है। दिया गया है I will wash the car every Sunday. I will wash the car, कौन सा टेंस है, फ्यूचर इंडेफिनिट। तो इसका जो है आसान सा है, फ्यूचर इंडेफिनिट का पैसिव बनाते हैं तो विल, विल के साथ बी आएगा और वर्ब की थर्ड फॉर्म आ जाएगी। The car, ये जो है ऑब्जेक्ट है, पहले आ जाएगा द कार इज वॉश दिया गया है, गलत हो जाएगा। और इसमें देखेंगे द कार विल बी, यहाँ पे विल बी दिया गया है, washed by me every Sunday, यही जो है इसका राइट आंसर है। बी में देखेंगे every Sunday by me the car is to be washed, गलत हो जाएगा। Every Sunday by myself यहाँ पे आ गया, इसलिए गलत हो जाएगा। तो डी ऑप्शन यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर है। फिर दोस्तों नेक्स्ट है the question below consist of a set of label sentences. तो यहाँ पे अब आपको जो क्वेश्चन दिया गया है इसमें सेंटेंसेस दिए गए हैं, P Q R S sentences का सेट दिया गया है पी क्यू आर एस करके, और इनको जो है फिर से अरेंज करना है ताकि जो है एक मीनिंगफुल पैराग्राफ बन सके। ठीक है, तो इनका जो है select the most logical order of the sentence, सही ऑर्डर यहाँ पे आपको ऑप्शन में से बताना है कौन सा होगा। तो इसको पढ़ते हैं पहले, देखते हैं क्या होता है। We can not have theories for everything, हमारे पास हर चीज़ के लिए थ्योरी नहीं हो सकती है, specially for getting alone along with people, खासतौर से गेटिंग अलोंग विथ पीपल मतलब लोगों से जुड़ने के लिए। ह्यूमन बींग्स आर यूनिक, जो ह्यूमन बींग्स होते हैं वो यूनिक होते हैं, परहैप्स समवाट लॉजिकल, शायद समवाट लॉजिकल मतलब थोड़ा थोड़ा लॉजिकल एंड डेफिनेटली अनप्रोग्रामेबल और निश्चित रूप से अनप्रोग्रामेबल यानी प्रोग्राम उनको नहीं किया जा सकता। No blueprint can give us a pre planned design to organise our life with other people. कोई भी ब्लूप्रिंट हमें प्री प्लान डिज़ाइन नहीं दे सकता टू ऑर्गेनाइज our life, हमारी लाइफ्स को ऑर्गेनाइज करने के लिए विद अदर पीपल और लोगों के साथ। फिर दिया गया each one of us is sensitive, हम में से सभी लोग जो है सेंसिटिव होते हैं। And each one of us constantly variable, और हम में से सभी जो है लगातार वेरिएबल मतलब परिवर्तनशील होते हैं। Our mood and temperament change from day to day, हमारा जो मूड और स्वभाव है वो बदलता रहता है डे टू डे मतलब हर दिन के साथ। May be even from hour to hour, और ऐसा भी हो सकता है कि हर घंटे बदलता हो। Yet we have evolve into a society, फिर भी हम लोगों ने इवॉल्व कर लिया है मतलब कि अपने आप को विकसित कर लिया है इनटू ए सोसाइटी, एक सोसाइटी के रूप में, एंड कम्युनिटी, कम्युनिटी के रूप में, एक ग्लोबल हैबिटेट, एक ग्लोबल आवास के रूप में, विद फैमिलीज, परिवार के साथ एक ग्लोबल आवास के रूप में, इंस्टीट्यूशंस मतलब संस्थानों के रूप में, एंड कॉरपोरेशंस और कॉरपोरेशन के रूप में। तो यहाँ पे जो है इसका सही सीक्वेंस क्या होगा, यहाँ पे किस तरह से हम लेंगे, तो दोस्तों इसमें जो है सबसे पहले हम ले सकते हैं यहाँ पे क्यू को। Human beings are unique, perhaps somewhat logical and definitely unprogrammable, यानी कि ह्यूमन बींग्स जो है यूनिक होते हैं, शायद थोड़ा लॉजिकल होते हैं एंड डेफिनेटली अनप्रोग्रामेबल होते हैं। तो क्यू को हम ले लेंगे, उसके बाद जो है इसके बाद ले सकते हैं, उसके बाद हम ले सकते हैं पी को। We can not have theories for everything, हम हमारे पास जो है हर चीज़ के लिए थ्योरी नहीं हो सकती है, specially for getting along with people, लोगों से जुड़ने के लिए खासतौर से। क्यू हो गया, फिर जो है पी हमने ले लिया, उसके बाद हम ले सकते हैं आर को। No blueprint can give us a pre plan design to organise our life with other people, कोई भी ब्लूप्रिंट हमें जो है प्री प्लान डिजाइन नहीं दे सकता टू ऑर्गेनाइज our lives, हमारी लाइफ्स को ऑर्गेनाइज करने के लिए दूसरे लोगों के साथ। क्यू पी आर और उसके बाद जो है एस को ले लेंगे। Each one of is sensitive, हम में से सभी सेंसिटिव हैं, and each one of us constantly variable, और हम में से सभी लगातार वेरिएबल परिवर्तनशील हैं। Our mood and temperament change from day to day, हमारा जो मूड और टेम्परामेंट है वो हमेशा डे टू डे चेंज होता रहता है। Maybe even from hour to hour, और ऐसा भी हो सकता है कि आवर टू आवर जो है चेंज होता हो। येट वी हैव इवॉल्व, फिर भी हमने जो है इवॉल्व किया है into a society and community, एक सोसाइटी और कम्युनिटी के रूप में, एक ग्लोबल हैबिटेट विथ फैमिलीज के रूप में, यानी कि परिवार के साथ एक ग्लोबल आवास के रूप में, इंस्टीट्यूशंस के रूप में एंड कॉरपोरेशंस के रूप में। तो क्यू पी आर एस यहाँ पे राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन ए। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, Read the following passage and answer the question given after it. तो दोस्तों अब आपको जो है क्वेश्चन दिया गया है पैसेज का, इसमें आपको पैसेज पढ़ना है, फिर इससे संबंधित क्वेश्चन होंगे, उनका आंसर आपको देना है। तो इसका जो है कोई रूल तो होता नहीं है, तरीका आपका यही है कि आप पैसेज पूरा पढ़िए, जितना समझ में आता है ठीक है। अगर हर चीज़ आपको उसमें एक एक चीज़ समझना नहीं है, आप पढ़ लेंगे जितना समझ में आता है ठीक है, आपको जो क्वेश्चन पढ़ेंगे तो आंसर आपको मिल जाएंगे पैसेज से। तो यहाँ पे जो है दिया गया है 25 ईयर्स एगो, 25 साल पहले, while travelling and teaching in Turkey, Nepal and Iran, मतलब ट्रेवलिंग और टीचिंग के दौरान टर्की में, नेपाल में और ईरान में बोनी बर्गिन, बोनी बर्गिन नाम है, नोटिस, इन्होंने नोटिस किया self sufficient disabled people going about their unremarkable daily business. जो सेल्फ सफिशियंट मतलब आत्मनिर्भर, डिसेबल्ड पीपल मतलब जो दिव्यांग लोग होते हैं, going about their unremarkable daily business, वो अपने डेली बिजनेस के साथ क्या करते हैं, ऑफन यूजिंग डंकीज, वो प्रायः डंकीज को यूज करते हैं, टू होल्ड पॉट्स, पॉट्स को होल्ड करने के लिए, पॉट्स मतलब बर्तन, पैंस भी बर्तन होता है, एंड अदर वेयर्स और इसके अलावा अन्य सामान, टू बी सोल्ड बेचने के लिए किसका इस्तेमाल करते हैं, डंकीज का। सी लेटर रिटर्न, यानी कि जो बोनी बर्गिन है वो एक महिला है, she return, she later return to be to the United States to begin work on masters degree in special education. फिर जो है बाद में वो लौट आती हैं United States to begin work on master degree, master degree पे काम करने के लिए, काम शुरू करने के लिए, in special education, special education में मास्टर डिग्री पर काम शुरू करने के लिए। फिर आगे पढ़ेंगे, I thought hard about what can be done to get people out of institution and on to the streets. मैंने आई थॉट हार्ड, मैंने बहुत सोचा, about what can be done, किसके बारे में, जो किया जा सकता है, टू गेट पीपल आउट, लोगों को बाहर निकालने के लिए, ऑफ इंस्टीट्यूशंस, संस्थानों से, and on to the street, और कहाँ पे लाना है, स्ट्रीट्स, गलियों पे लाना है, गेटिंग जॉब्स, जॉब दिलाने में, and it came to me, और इट केम टू मी मतलब फिर मेरे दिमाग में क्या आया, डॉग्स, फिर मेरे दिमाग में आया डॉग्स, कुत्ते। सेज बर्गिन, बर्गिन ने कहा, बर्गिन ने ऐसा कहा कि मैंने जो है बहुत सोचा कि लोगों को जो है निकाला जाए इंस्टीट्यूशन से और उनको सड़कों पे लाया जाए, गेटिंग जॉब्स, जॉब्स दिलाने के लिए, and it came to me, और फिर मेरे दिमाग में क्या आया, कुत्ते। Says Bergin, who today has a doctorate in education and is the founder of the Assistant Dog Institute and originator of the service dog concept.
बर्गिन जो है ये क्या है, who today has a doctorate, जो कि अब इस समय क्या है, डॉक्टरेट है इन एजुकेशन, एजुकेशन में, एंड इज फाउंडर, और फाउंडर है किसकी, of the assistant dog institute, assistant dog institute की फाउंडर है, एंड ओरिजिनेटर और प्रवर्तक है किसकी, of the service dog concept, service dog concept जो है उसकी ओरिजिनेटर है। फिर दिया गया है she ran into a resistance from academics and professionals at first. She ran into, ran into का मतलब क्या होता है, रैन इनटू मतलब किसी चीज़ से जूझना। She ran into a resistance, वो एक प्रतिरोध से जूझती हैं, फ्रॉम ए एकेडमिक्स, जो एकेडमिक मतलब शिक्षाविद हैं, एंड प्रोफेशनल्स, और जो प्रोफेशनल यानी पेशेवर लोग हैं, एट फर्स्ट पहले तो वो जो है इनसे जूझती हैं, इनका प्रतिरोध जो है झेलती हैं, ran into a resistance. Dogs spread disease, मतलब वो लोग क्या कहते हैं, डॉग्स स्प्रेड डिजीज, कुत्ते जो है रोग फैलाते हैं, डॉग्स आर स्टूपिड, कुत्ते मूर्ख होते हैं। The disabled can't take care of dogs, जो विक-, दिव्यांग लोग होते हैं वो डॉग्स की देखभाल नहीं कर सकते हैं। How could dogs take care of them, तो कुत्ते जो है उनका केयर कैसे कर सकते हैं। But the long list of negative reactions didn't stop her, लेकिन जो ये लॉन्ग लिस्ट थी, लंबी लिस्ट थी निगेटिव रिएक्शंस की, उसने जो है उसको रोका नहीं, किसको, बर्गिन को। हर फर्स्ट ट्रेनी वाज अब्दुल, उसका जो पहला ट्रेनी था वाज अब्दुल, वो अब्दुल था। अब्दुल जो है ए गोल्डन रिट्रीवर पप्पी, ये एक जो है गोल्डन रिट्रीवर पप्पी था, ये जो है क्या है उसकी ब्रीड है, गोल्डन रिट्रीवर पप्पी, ये कुत्ता है एक प्रकार का। Someone had given to her, जिसको दिया था किसी ने उसको। फिर दोस्तों अब आगे बढ़ेंगे और आगे जो है दिया गया है her first dog assistance client was Kerry Noss, उसकी जो पहली डॉग असिस्टेंट क्लाइंट थी वो कौन थी, केरी नॉस। केरी नॉस जो है उसकी पहली क्लाइंट थी। A soft spoken 19 year old women, जो कि एक सॉफ्ट स्पोकन मतलब विनम्र महिला थी, 19 साल की, 19 साल की महिला थी। Who had a neuromuscular disorder, उनको जो है क्या था, न्यूरोमस्कुलर डिसऑर्डर था। That had left her unable to move her legs and much of her arms, जिससे जो है उनको क्या हो गया था कि वो जो है ना ही वो अपने पैर हिला पाती थी, ना ही जो है बहुत ज़्यादा अपने आर्म्स हिला पाती थी। If Noss accidentally fell forward in her wheelchair, अगर वो एक्सीडेंटली अगर गिर जाती थी आगे व्हील चेयर के, तो she could not get up, वो उठ नहीं पाती थी। She clearly lack the physical force to train and maintain a dog, सी क्लियरली क्लियरली लैक्ड, मतलब उनके पास जो है स्पष्ट रूप से कमी थी द फिजिकल फिजिकल फोर्स की to train and maintain a dog, एक डॉग को मेंटेन करने के लिए और ट्रेन मतलब उसको प्रशिक्षित करने के लिए। बट बर्गिन वॉज अनडिटर्ड, लेकिन जो बर्गिन थी वो क्या थी, अनडिटर्ड मतलब अडिग थी। Bergin and Noss concentrated not on physical gestures, Bergin और नॉस ने जो है कंसंट्रेटेड, उन्होंने उन्होंने कंसंट्रेट किया not on physical gestures, physical gestures पर उन्होंने कंसंट्रेट नहीं किया, बट ऑन वर्बल क्यूज, लेकिन वर्बल क्यूज मतलब मौखिक संकेतों, मौखिक संकेतों पर जो है उन्होंने ध्यान दिया, such as sit and stay, जैसे कि बैठो और स्टे मतलब रुको, using variations in tone of voice, और वॉइस की टोन में जो है वेरिएशंस करके, एंड फेशियल एक्सप्रेशंस, और फेशियल एक्सप्रेशंस के द्वारा, टू गेट अब्दुल, अब्दुल जो है वो डॉग का नाम है, to get Abdul to help Noss, ताकि जो है अब्दुल जो है नॉस की हेल्प कर सके। By the end of his training, उसकी ट्रेनिंग के अंत तक, the dog could push Noss up from her in chair falls, जो डॉग था वो पुश कर सकता था नॉस को up from her in chair falls, जब वो चेयर से मतलब फॉल हो जाती थी तो उसको जो है ऊपर पुश कर सकता था, मतलब ऊपर उनको बैठा सकता था। ओपन डोर्स, दरवाजे खोल सकता था, turn off lights, light off कर सकता था, रिट्रीव फूड, फूड प्राप्त कर सकता था, and push levers to help her operate, और लीवर्स को पुश कर सकता था टू हेल्प हर, उनकी हेल्प करने में, ऑपरेट द चेयर, कि वो चेयर को ऑपरेट कर सके, लिफ्ट टू हर वेन, अपनी वेन तक लिफ्ट करने में। मोस्ट इंपॉर्टेंट और सबसे ज़रूरी ये था, Noss developed a trusting emotional bond with Abdul simply by spending time with him. Noss ने जो है डेवलप कर लिया था एक ट्रस्टिंग इमोशनल, एक जो है ट्रस्टिंग मतलब विश्वासपूर्ण इमोशनल बॉन्ड, इमोशनल बॉन्ड जो है विकसित कर लिया था नॉस ने विद अब्दुल, अब्दुल के साथ, simply by spending time with him, उसके साथ जो है टाइम बिता करके। Much in the way humans get to know one another and develop subtle complex relationship based on mutual understanding. Much in the way मतलब इस तरह से humans get to know, humans को पता चलता है, one another and develop subtle, एक और, and develop subtle and complex relationship, subtle मतलब सूक्ष्म और कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप, सूक्ष्म और जटिल relationship based on mutual understanding, जो कि बेस्ड होती है म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग मतलब आपसी समझदारी से, ठीक है। Today more than 150 programs provide similar service, आज की डेट में जो है 150 प्रोग्राम प्रोवाइड करते हैं सिमिलर सर्विस, इसी तरह की सर्विस प्रदान करते हैं 150 programs, and an estimated 3500 service dogs are in place world wide, और लगभग जो है 3500 सर्विस डॉग्स जो है पूरे वर्ल्ड में हैं इस समय।
Waiting list for the dogs who are worth around ten thousand dollar, dollar ten thousand. तो दोस्तों यहाँ पे जो है उनके लिए डॉग्स के लिए वेटिंग लिस्ट होती है who are worth around ten thousand dollar, जो कि लगभग दस हज़ार डॉलर की कीमत रखते हैं। By the end of training can be long sometimes, जो ट्रेनिंग का समय होता है वो कभी-कभी लंबा हो जाता है, फाइव इयर्स, पाँच साल तक का लंबा हो सकता है। बिकॉज ऑफ एक्सटेंसिव ब्रीडिंग, किसके कारण? एक्सटेंसिव मतलब व्यापक ब्रीडिंग के कारण, ट्रेनिंग के कारण, एंड बॉन्डिंग रिक्वायर्ड, और उनको बॉन्डिंग की जरूरत होती है डॉग्स को, उसके कारण। तो ये जो है पैराग्राफ खत्म हो जाता है। फिर जो है अब इसके क्वेश्चंस यहाँ पे लेते हैं। What inspired Bonnie Bergin to help disabled people become self sufficient? किस चीज़ ने जो है बोनी बर्गिन को इंस्पायर किया टू हेल्प डिसेबल्ड पीपल, दिव्यांग लोगों की मदद करने के लिए, बिकम सेल्फ सफिशियंट यानी कि वो आत्मनिर्भर हो सके। पहला ऑप्शन है her travels and teaching in foreign countries as part of her daily work. उसकी जो ट्रेवल्स मतलब यात्राएँ और टीचिंग थी फॉरेन कंट्रीज में as part of her daily work, जो कि उसके डेली वर्क का काम थी, तो इसकी वजह से तो वो इंस्पायर हुई नहीं थी। अगला ऑप्शन है her training in handling dogs and teaching them to help people. Her training, उसकी जो ट्रेनिंग थी डॉग को हैंडल करने की and teaching them to help people, और लोगों की मदद करने में हेल्प करने की, तो ये तो वो बाद में करती है, पहले तो वो इंस्पायर होती है। Her masters degree in special education, तो ये भी वजह नहीं थी। डी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर होगा। Her observation of disabled people who manage everyday chores using donkeys, उसका जो ऑब्जर्वेशन था ऑफ डिसेबल्ड पीपल, दिव्यांग लोगों का, who manage to, who manage every day chores, यानी कि वो जो रोज़मर्रा की चीज़ें हैं उ-, उसके लिए जो है डंकी का इस्तेमाल करते थे, गधों का इस्तेमाल करते थे, तो इससे जो है वो इंस्पायर हुई थी। तो ऑप्शन डी यहाँ पे राइट आंसर जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, the academics and professional try to dissuade Bonnie from using dogs to help the disable basically because they, यानी कि जो एकेडमिक्स यानी शिक्षाविद थे और प्रोफेशनल पेशेवर लोग थे, वो ट्राई टू डिसुएड, वो जो है कोशिश कर रहे थे डिसुएड मतलब मना करने की, बोनी को फ्रॉम यूजिंग डॉग्स, डॉग्स को यूज करने के लिए, टू हेल्प डिसेबल, दिव्यांग लोगों की मदद करने के लिए, बेसिकली बिकॉज, ऐसा इसलिए क्योंकि वे क्या करते थे, they believe that dogs spread disease, क्योंकि जो है कुत्ते रोग फैलाते हैं इसलिए। They knew that the disable could not take care of dogs, क्या ये जो है इसलिए कि वो जानते थे कि जो डिसेबल लोग हैं वो डॉग्स की केयर नहीं कर सकते हैं। Thought dogs were stupid animals, या ऐसा सोचते थे कि डॉग्स जो है वो स्टूपिड एनिमल्स होते हैं, मूर्ख जानवर होते हैं। या जो है ऑप्शन डी सही होगा, were convinced that dogs could not help the disable, तो यहाँ पे डी ऑप्शन इसका राइट आंसर है कि वो लोग कन्विंस्ड थे कि जो डॉग्स हैं वो हेल्प नहीं कर सकते हैं डिसेबल्ड की। Were convinced that dogs could not help the disabled. फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है इसका, which of the following approaches did Bonnie and Noss not adopt to train Abdul to help Noss. इसमें से कौन सा अप्रोच जो है बोनी और नॉस ने अडॉप्ट नहीं किया था अब्दुल को ट्रेन करने के लिए, टू हेल्प नॉस, ताकि हेल्प हो सके नॉस की। पहला ऑप्शन है variation in facial expression, facial expression में वेरिएशन करके, तो यहाँ पे जो है ये उन्होंने किया था। Physical gestures to direct the dog, तो सबसे पहले ही आपको मिलता है जब यहाँ पे शुरुआत होती है, फिजिकल गेस्चर्स को उन्होंने नहीं किया था। इसके अलावा जो है उन्होंने वर्बल क्यूज मतलब मौखिक संकेतों का प्रयोग किया था, जैसे कि सिट और स्टे जैसे शब्दों का प्रयोग किया था। Variation in tones of voice, voice की टोन्स में जो है वेरिएशन किया था, ये किया था और ये, लेकिन physical gestures to direct the dog ये नहीं किया था। ऑप्शन बी यहाँ पे राइट आंसर जाएगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब आपको दिया गया at the end of training which of the following was important help that Abdul could provide to Noss. तो ट्रेनिंग के एंड में जो है कौन सी इसमें से सबसे इंपॉर्टेंट हेल्प थी जो अब्दुल प्रोवाइड कर सकता था नॉस को। He could push Noss up from her in chair falls, वो जो है जब वो चेयर से फॉल हो जाती थी तो उनको जो है पुश कर सकता था नॉस को अप, मतलब ऊपर करने में। तो ऑप्शन ए ही इसका राइट आंसर होगा। ये जो है उनके लिए सबसे इंपॉर्टेंट हेल्प थी। और इसके अलावा जो दिया गया है ही कुड रिट्रीव फूड, तो ये वो कर सकता था, तो लेकिन जो है सबसे इंपॉर्टेंट जो है यहाँ पे यही होगा, he could push Noss up from her in chair falls. C option में दिया गया है he could open doors and turn on, turn on lights, तो ये भी कर सक लेता था, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट ये नहीं होगा। He could help her operate the chair lift to her van, ये भी कर लेता था, लेकिन ऑप्शन ए यहाँ पे बिल्कुल राइट आंसर होगा। फिर दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिया गया है which statement is not true according to the passage. यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट जो है सही नहीं है पैसेज के अनुसार। दिया गया है today more than 150 programs provide similar service of train dogs to disable people. तो लास्ट में जो है आपको ये दिखा था ये line, more than 150 programs provide similar service of train dogs to disable people, और ये जो है सही कथन है। Bonnie Bergen got her masters degree from assistant dog institute, तो क्या ये कथन सही है? तो ये स्टेटमेंट जो है गलत हो जाएगा, क्योंकि Bonnie Bergen got her master degree, वहाँ से उन्होंने मास्टर डिग्री नहीं प्राप्त की थी असिस्टेंट डॉग इंस्टीट्यूट की। वो जो है क्या थी, असिस्टेंट डॉग इंस्टीट्यूट की फाउंडर थी, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये कथन गलत है, ये स्टेटमेंट गलत है और यही जो है इसका राइट आंसर जाएगा। सी में दिया गया है today about three thousand five hundred service dogs are in place worldwide for helping the disabled, तो ये भी सही है। The service dogs cost about ten thousand dollar after the training, तो ये भी कथन सही है। तो बी ऑप्शन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर दोस्तों आप जो क्वेश्चन है यहाँ पे जो है पाँच क्वेश्चन अब है क्लोज टेस्ट वाले। यहाँ पे आपको जो है पैराग्राफ दिया है, कुछ खाली स्पेस है, वहाँ पे आपको बताना है कौन सा वर्ड यहाँ पे फिल होगा। इक्यावन के लिए यहाँ पे ऑप्शन दिए गए हैं, बावन के लिए दिए गए हैं, तिरपन, चौवन, पचपन के लिए। तो इसको जो है पढ़ते हैं फिर समझ में आएगा। और इसके लिए भी कोई ऐसा रूल नहीं होता है, आप जितना प्रैक्टिस करेंगे उतना जो है इसमें परफेक्ट होते जाएँगे। Consciousness resembles a stream also in other particulars. Consciousness मतलब चेतना, रिजेंबल्स माने के समान होती है। चेतना किसके समान होती है? ए स्ट्रीम, एक स्ट्रीम के समान होती है, यानी धारा के समान होती है। Also in other particulars, other particulars यानी कि दूसरे पर्टिकुलर्स में भी, दूसरे पर्टिकुलर्स मतलब विवरणों में भी। तो जो चेतना होती है वो दूसरे विवरणों या दूसरे रूपों में भी धारा के समान होती है। ए स्ट्रीम इज, यहाँ पे डैश दिया गया है, unbroken whole from its source to its mouth. A stream is, यहाँ पे क्या हो सकता है? ए, ओनली, एन या दैट। तो दोस्तों ए स्ट्रीम इज एन हो जाएगा यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे अनब्रोकन है। अनब्रोकन यहाँ पे वॉबल साउंड आ रही है, प्रोनाउंस करते हैं जब इसको अनब्रोकन को, तो इसलिए यहाँ पे ए नहीं होगा बल्कि एन हो जाएगा। और ओनली या दैट ये जो है करेंगे तो जो है सही सेंस बनेगा नहीं। तो stream is an unbroken, unbroken whole from its source to its mouth, यानी कि जो स्ट्रीम होती है, धारा होती है, वो अनब्रोकन अटूट होती है, होल मतलब संपूर्ण होती है, अटूट और संपूर्ण होती है, from its source to its mouth मतलब बिल्कुल पूरी तरह से, from its source to its mouth मतलब पूरी तरह से। And an observer station at the point can not see all, और जो ऑब्जर्वर होता है, स्टेशन मतलब जो तैनात होता है, एट द पॉइंट जो कि एक बिंदु पर तैनात होता है, कैन नॉट सी ऑल, ये इसको पूरा नहीं देख सकता है। फिर दिया गया है डैश इट एट वंस, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा डैश की जगह पे, तो दोस्तों यहाँ पे ऑफ, फ्रॉम, फॉर, ऑफ, तो यहाँ पे ऑफ ले सकते हैं। All of it, all of it का मतलब होता है इनमें से सभी, तो can not see all of it at once मतलब इ-, इसका जो है पूरा नहीं देख सकते हैं। जो ऑब्जर्वर एक पॉइंट पे तैनात होता है वो इसको पूरी तरह से नहीं देख सकता है। ही सीज, वो देखता है, but the one little section which, वो केवल एक सेक्शन को देख पाता है, लेकिन वो केवल एक सेक्शन को देख पाता है। विच के बाद क्या आएगा यहाँ पे, हैपेंस, हैपन, हैपेंड या हैपनिंग। तो दोस्तों यहाँ पे जो सेंटेंस है ये प्रेजेंट टेंस में चल रहा है, प्रेजेंट इंडेफिनिट। ही सीज, वो देखता है, but the one little section which, और विच के बाद जो है यहाँ पे क्या आएगा, हैपेंस आ जाएगा। ठीक है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होगा और सिंगुलर यहाँ पे वर्ब होगी तो हैपेंस आ जाएगा, तो यहाँ पे हैपेंस हो जाएगा।
He sees but the one little section, one little section ये सिंगुलर है, विच हैपेंस, तो उसके लिए हैपेंस आ गया, to be passing his station point at the time, मतलब कि वो केवल उतना देखता है, एक लिटिल सेक्शन मतलब एक छोटा सेक्शन देखता है, विच हैपेंस जो कि होता है, टू बी पासिंग जो कि पास हो रहा होता है, हिज स्टेशन उसके मतलब उसके उसका जो स्टेशन पॉइंट है या जहाँ पे वो तैनात है उस बिंदु से जो पास हो रहा है उस समय उसी को देख पाता है। The current may look much the same from moment to moment, जो करंट यानी धारा होती है may look much the same, वो दिख सकती है same from moment to moment, मतलब मोमेंट टू मोमेंट जो है एक ही तरह दिख सकती है। But the component particles which constitute the stream are, लेकिन जो कंपोनेंट पार्टिकल्स होते हैं यानी बेसिक जो पार्टिकल्स होते हैं विच कंस्टिट्यूट द स्ट्रीम, जो कि बनाते हैं स्ट्रीम को, धारा को जो बनाते हैं, आर, यहाँ पे क्या होगा, कॉन्स्टेंटली, कांस्टेंट, कॉन्स्टेंसी या कांस्टेंट। तो दोस्तों यहाँ पे जो है कॉन्स्टेंटली हो जाएगा, ऑप्शन ए कॉन्स्टेंटली, जो कि क्या है एक एडवर्ब है और यहाँ पे यही जो है सूटेबल होगा, इसी से जो है सेंटेंस का सही सेंस बनेगा। तो यहाँ पे कॉन्स्टेंटली हो जाएगा, कॉन्स्टेंटली चेंजिंग, यानी कि जो करंट होती है वो सेम टू सेम दिख सकती है मोमेंट टू मोमेंट, लेकिन जो उसके कंपोनेंट पार्टिकल्स हैं वो क्या हो सकते हैं, विच कंस्टिट्यूट द स्ट्रीम, जो धारा को बनाते हैं, आर कॉन्स्टेंटली चेंजिंग, वो लगातार बदलते हुए भी हो सकते हैं। So it is with our thought, तो so it is with our thought, तो ऐसा हमारे विचार के साथ भी होता है। Its stream is continuous from birth till death, इसकी जो धारा होती है हमारे विचारों की वो भी लगातार होती है फ्रॉम बर्थ टिल डेथ, यानी कि जन्म से लेकर के मृत्यु तक। फिर दिया गया है dash, we can not see any considerable portion of it at once, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा डैश की जगह, तो दोस्तों यहाँ पे बिकॉज, इफ, देम, बट, तो यहाँ पे बट आ जाएगा। यहाँ पे दो सेंटेंस हैं, its stream is continuous from birth till death, और इसके बाद we can not see any considerable portion of it at once. दोनों सेंटेंस में जो है आप देखेंगे कंट्रास्ट है और दो कंट्रास्ट सेंटेंसेस होते हैं तो उनको जोड़ने के लिए बट का प्रयोग होता है, और इसके अलावा और कोई यहाँ पे लगाएंगे तो सही सेंस बनेगा नहीं, तो बट यहाँ पे हो जाएगा, but we can not see any considerable portion of it at one time, तो यानी कि हम जो है इसका एक कोई कंसीडरेबल पोर्शन नहीं देख पाते हैं एक समय पर, ठीक है। तो यहाँ पे इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी, यहाँ पे बट हो जाएगा। तो दोस्तों आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर करना ना भूलिएगा, और जो दोस्त नए हैं चैनल पर उनसे गुजारिश करूंगा चैनल सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care.